जय हिंद बच्चों, जय हिंद, जय भारत। कैसे हो आप सभी? और जैसे जैसे एनडीए का एग्जाम नजदीक आ रहा होगा तो आपकी भी दिलों की धड़कन बढ़ रही होगी। लेकिन ये दिलों की धड़कन उन्हीं की बढ़ती है जिनकी तैयारी अच्छी होती है। जिनकी तैयारी नहीं होती उनको कोई दिक्कत नहीं हो रही है। वो एक महीने पहले भी ऐसे ही थे, पेपर वाले दिन भी ऐसे ही रहेंगे और पेपर के बाद भी वो ऐसे ही मिलेंगे आपको। तो आज का जो मुद्दा है वो एक ऐसा मुद्दा है कि बच्चे ने जो छह महीना एक साल की अपनी तैयारी की है ना, वो सारी तैयारी मिट्टी में मिल जाती है सिर्फ एक छोटी सी गलती से। इतनी छोटी सी गलती कि बाद में वो बार-बार सोच के उस चीज को पछताता रहता है और वो बहुत ज्यादा परेशान होता रहता है कि इतना अच्छा तैयारी करने के बाद भी ये सब मेरे साथ क्या हो गया। और वो छोटा सा जो मुद्दा है वो है OMR Sheet का मुद्दा। बच्चे बहुत जबरदस्त गलतियां कर देते हैं OMR Sheet भरने में, क्योंकि उनको उसके बारे में पता नहीं होता। बहुत सारा बच्चा ऐसा होता है कि उसको उस चीज की जानकारी नहीं होती और वो वहां पर ओएमआर भरते टाइम गलतियां कर देता है। तो आज मैं आपको ओएमआर को लेकर क्या-क्या मिस्टेक आपको नहीं करनी है, कहां-कहां आप फंस सकते हो एग्जाम में, वो सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। और एक-एक चीजें मैं एज it is आपको बताऊंगा जो आपके पेपर में आपको मिलने वाली है। अगर आप ये वीडियो देखकर अपना एग्जाम देने जा रहे हो तो मैं गारंटी देता हूं कि आप OMR Sheet भरते टाइम कभी कोई गलती नहीं कर सकते, ये गारंटी है। तो चलो चलते हैं और देखते हैं, ठीक है। सारी चीजें मैं आपको आपके सामने दिखाऊंगा कि गलत ओएमआर भरने से कितना बड़ा नुकसान होता है, गलत ओएमआर भरने से कितने सपने बच्चों के टूटते हैं और बहुत सारे बच्चों के सपने टूटे हैं गलत ओएमआर भरने से। ओएमआर का मतलब क्या होता है? सर जी हमें तो इससे कोई मतलब ही नहीं। चलो फिर भी मैंने नाम आपको लिख दिया, याद कर लेना नालायक को, ठीक है। जो काम करने जा रहे हो उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो ओएमआर कुछ ऐसी आपको दिखती है, ठीक है। ये ऐसी आपको यहां पर ओएमआर दिखती है, इस टाइप की ओएमआर आपको मिलेगी। तो आपको जो एग्जाम के दौरान ओएमआर मिलती है वो गुलाबी रंग की मिलती है, और गुलाबी रंग जहां भी आ जाए, जहां भी गुलाब से रिलेटेड चीजें आ जाए, वो अक्सर धोखा बहुत जबरदस्त लेवल पर देती है और वफादारी भी बहुत जबरदस्त लेवल पर होती है। तो आपको धोखा नहीं खाना है, हर चीज से आपको वफादारी ही लेनी है। अब देखिए तो नेक्स्ट बेटा ओएमआर के बारे में मैं बताता हूं। सबसे पहले ओएमआर के टॉप पर सब कुछ लिखा हुआ है। ओएमआर के टॉप पर आपको कुछ इस तरह की काली लाइंस दिखाई देगी, इसको बार कोड कहते हैं। अब जो ये बार कोड है, इस बार कोड के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, इस पर आपको कोई पेन when नहीं चलाना है, कोई अपना नाम वगैरह लिख दे या कोई ऐसे मार्क करके देख ले। कुछ होते हैं नालायक, वो देखते हैं कि मैं पेन देख ले तो मेरा पेन चल रहा है क्या, वो ऐसे पेन चला के देख लेते हैं। ऐसा कतई नहीं करना है। अगर आपने ऐसे पेन चला के देख लिया तो आपके करियर पर यह पेन चल जाएगा, कितनी भी अच्छी तैयारी हो, चाहे आप इंडिया टॉप करने वाले क्यों नहीं थे। ये एक छोटी सी गलती से इंडिया तो टॉप छोड़िए, आप इस एग्जाम से निलंबित ही हो जाओगे, ठीक है।
तो नेक्स्ट एक साइड टाइमर, ओएमआर पे साइड में, साइड में ऐसी पट्टी होती है, छोटे छोटे ऐसे ऐसे छोटे छोटे उसमें ऐसे ये साइन होते हैं, छोटे छोटे से निशान होते हैं। इन पर भी आपको कोई पेन नहीं चलाना है, किसी प्रकार की कोई लाइन नहीं खींचनी है, कोई मार्किंग नहीं करनी है। और ये ओएमआर के दोनों तरफ होती है, ये काले काले छोटे छोटे बॉक्स दिखाई देते हैं, साइड टाइमर इसको कहते हैं। तो जो ये साइड टाइमर, इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। अगर आपने इसके साथ छेड़छाड़ कर दी तो ये आपके करियर के साथ छेड़छाड़ कर देगी, ठीक है। नेक्स्ट इसमें देखो ओएमआर में क्या आता है, ये रहे साइड टाइमर। तो ये जो साइड टाइमर दिख रहे हैं ओएमआर में आपको सामने दिख रहे हैं, यहां पर कोई भी आपको पेन नहीं चलाना, कोई भी मार्किंग किसी तरीके की आपको नहीं करनी है। इंफॉर्मेशन सेक्शन, आपको जो बेटा ओएमआर मिलेगी उस ओएमआर में आपको एक ऐसा सेक्शन दिया जाएगा जिसमें आपको अपना नाम और रोल नंबर सही से लिखने हैं, ठीक है। और रोल नंबर के नीचे गोले भरने, जैसे ये रहा नेम ऑफ द कैंडिडेट, तो यहां पर आप अपना नाम भर देंगे रोबिन तोमर, और ये कैपिटल में ही भरिएगा, कैपिटल में भरिएगा, कैपिटल में सबसे बेस्ट होता है, ठीक है, Robin Tomar. Question booklet number, जो भी क्वेश्चन बुकलेट जो आपको टेस्ट पेपर मिलेगा, यानी जो आपको बुकलेट मिलेगी उस पर जो भी बुकलेट नंबर होगा वो आप यहां पर लिख दीजिएगा, जैसे थ्री, अ, फोर सिक्स हुआ, इस टाइप से वो यहां पे लिख देना है। अब बात आती है रोल नंबर की। रोल नंबर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब रोल नंबर के लिए बेटा आपको क्या करना है, जैसे आपने यहां पर अपना रोल नंबर भरा zero three seven two five four nine, तो इसके नीचे बॉक्स भी भरने हैं, ठीक है। और ये यहां पर देखो, ये जो नंबर है इन बॉक्स में रहने चाहिए फोर नाइन। अब आपने जीरो के नीचे जीरो, जीरो वाला गोला भरना है, पूरा गोला भरना है, पूरा सर्किल आपको गोल करना है। ये थ्री के नीचे थ्री वाला सर्किल आपको ऐसे भर देना है, ऐसी सेवन के नीचे सेवन वाला जो सर्किल है ये आपको फिल कर देना है। इसी प्रकार टू के नीचे टू वाला सर्किल फिल कर देना है, फाइव के नीचे फाइव वाला सर्किल फिल कर देना है, फोर के नीचे फोर सर्किल फिल कर देना है, और ये नाइन के नीचे नाइन नंबर वाला सर्किल फिल कर देना है। ये सारे सर्किल आपको फिल करने हैं। और ध्यान रखना सर्किल उसी ऑर्डर में फिल होना चाहिए जैसे आपने यहां पर क्रमांक लिखे हैं। तो यहां पर बहुत बच्चे गलतियां कर देते हैं। कुछ बच्चे क्या करते हैं, जैसे उनको थ्री फिल करना था, वो नालायक क्या करते हैं कि यहीं पर पहली लाइन में ही थ्री लिख देते हैं। ध्यान कहीं और होता है, ध्यान तो इस चीज पे होता है पता नहीं कैसा पेपर आएगा, पता नहीं पेपर नहीं आया तो क्या होगा, पता नहीं पेपर अच्छा नहीं गया तो पिताजी क्या बोलेंगे, पेपर अच्छा नहीं गया तो, अ, पड़ोसी क्या बोलेंगे। अरे नालायक, ना तो पिताजी कुछ बोलेंगे ना पड़ोसी कुछ बोलेंगे, तूने तो बोलने लायक छोड़ा ही नहीं, तूने तो यहीं कांड कर दिया है भाई, बोलने लायक तो उनको छोड़ा ही नहीं, तू, तू तो कांड यहीं करके चला गया ना, यहीं भर दिया थ्री, इसी लाइन में भर दिया। अब वो क्या करते हैं, कभी तो ऐसे कट लगाएंगे, कुछ तो ऐसे कट लगाएंगे, ये उससे भी बड़े बेवकूफ होते हैं, नंबर वन दर्जे के बेवकूफ है, कट लगाएंगे। कुछ क्या करेंगे, कुछ करेंगे किस चीज का, सोचेंगे चलो कुछ खतरनाक सा करते हैं, ऐसे उंगली लगाएंगे बार बार थूक की और हल्का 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 ऐसे मिटोएंगे, ऐसे मिटोएंगे। ये सोचेंगे कि तुम बहुत बड़े कलाकार हो, मैजिशियन हो। ओ नालायक, पहले ही कांड कर दिया, अब उसके बाद ऐसे मिटो मिटो के OMR Sheet फाड़ देगा, और बड़ा नुकसान, ठीक है। तो ये बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। अगर ऐसा कुछ हो भी जाता है, अगर ऐसी कोई मिस्टेक हो भी जाती है, तो जो वहां पर एग्जामिनर है उससे हेल्प लीजिए, उसको बताइए सर हमारे साथ ये, ये हो चुका है, कुछ उपाय है क्या। अगर वो बताते हैं, जो चीज वो अरेंज कराते हैं उससे उपाय होता है, कर लो, वरना छेड़ो मत, गड़बड़ हो जाएगी। तो इस चीज में बहुत ज्यादा ध्यान आपको देना है। अब देखो, how to fill the circles, circles कैसे फिल करने हैं। कुछ बच्चे सर्कल ऐसे टिक लगा देते हैं, कुछ माचो मैन होते हैं, कुछ माचो मैन ऐसे टिक लगा के जाते हैं गोले की स्पीड में ऐसे कि तेरा भाई जोगिंदर देख लेगा, तेरा भाई जोगिंदर कुछ नहीं देखेगा, ठीक है। अब तो जो भी है ओएमआर चेक होगी ना जिस मशीन में, वो देखेगी, और वो भी क्या देखेगी, वो तुम्हें देखेगी नहीं, बाहर फेंक देगी निकाल के सीट को, ठीक है। कुछ ऐसे लगा देंगे, ये भी नहीं करना। कुछ है ना छोटा सा निशान लगा देंगे ऐसे, जैसे बोलते नहीं नवाजुद्दीन सिद्दीकी बोलता था ऐसे मौत को मैं टक देसी टक से छू के निकल गया, तो कुछ ऐसे छू के निकलते हैं। कुछ आधा भर देंगे, ऐसे आंख बना देंगे जैसे शिव जी की आंख होती है, ऐसे ऐसे कुछ नहीं करना मेरे भाई, पूरा गोला भरना है, ये पूरा गोला। और ओएमआर भरने का पेन भी आता है अलग से, OMR Sheet भरने का पेन भी आता है अलग से, दस रुपए का, ठीक है। जब उसको आप करते हो तो वो सिर्फ एक दो बार घुमाने से ओएमआर भर देता है, यानी आगे से, आ, जो उसकी निब होती है वो मोटी होती है, तो वो भी आप खरीद सकते हो। अब इसके बाद देखो बेटा, करेक्ट और इनकरेक्ट। आप जब सपोज करो आपने पांच क्वेश्चन कर लिए, पांच क्वेश्चन आपने कर लिए, पहले का आंसर है बी ब्रावो, तो आपने यहां पर भर दिया, दूसरे का आंसर है बी ब्रावो, यहां पर भर दिया, तीसरे का आंसर सी सी भर दिया, चौथा आप, आपको पता नहीं खाली छोड़ दिया, जो पता नहीं खाली छोड़ दिया, पांचवे का आंसर बी था तो आपने ये भर दिया, छठवें का सी था तो ये भर दिया। अगर आप इस तरीके से भरते जा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं होगी। कुछ क्या कांड कर देते हैं, कुछ क्या कांड कर देते हैं, पहले तो गोला पूरा नहीं भरेंगे, अगर गोला पूरा नहीं भरा है तो सीधी सी बात है वो चेक नहीं हो पाएगा। अगर वो चेक नहीं हो पाएगा, जो क्वेश्चन आपने सही किए थे वहां भी मार्क्स नहीं मिलेंगे। आपने बहुत बार सुना भी होगा, बहुत बच्चे बोलते हैं यार मेरा तो पेपर बहुत अच्छा गया था सर, मैं शर्त मारता हूं सर मेरी कॉपी तो निकलवा दो आप, सर साढ़े तीन सौ पे मेरिट लगी है सर, मेरे तो साढ़े चार सौ आने थे सर, मेरी कॉपी तो निकलवा दो एक बार। अरे नालायक, साढ़े चार सौ का तुझसे आता था, लेकिन ओएमआर तो गलत भर के आ गया, अब ये मार्क्स भी तो कटेंगे, ये मार्क्स थोड़े ही ऐड होंगे। तो जो ये बोलते हैं ना, इसी तरह के नालायक होते हैं जो यहां पे गलती करते हैं। कुछ गलती कैसे करते हैं, कुछ नालायक बच्चे कैसे होते हैं, कुछ होते हैं उन्होंने पांच क्वेश्चन टिक किए, पांच क्वेश्चन टिक किए और उन पांच क्वेश्चन का उन्होंने आंसर देख लिया A A C D A, A A C D A. वो क्या करेंगे, ए ए सी डी ए, ऐसे भर देंगे पांच। अब पता लगा छठवां क्वेश्चन उन्होंने छोड़ा हुआ है। अब छठवां क्वेश्चन उन्होंने छोड़ा हुआ है, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां क्वेश्चन उन्होंने देख लिया ए ए सी डी बी, अगले पांच क्वेश्चन देख लिए ए ए सी डी बी, छठवां उन्होंने छोड़ दिया था। अब छठवां छोड़ दिया था तो छठवें की लाइन खाली छोड़ते ना। अब वो क्या करते हैं, छठवां क्वेश्चन तो बुकलेट में छोड़ा हुआ है, यानी आंसर टाप लिए सातवें से, तो जो आंसर वो याद करके आया है ओएमआर को भरने, वो सातवें से टाप के आया है, सातवें से टाप लिया ए ए सी सी डी, लेकिन क्या करेगा, सातवें से शुरू नहीं करेगा, जल्दबाजी में छठवें से शुरू कर देगा ए ए सी सी डी। पता लगेगा भाई साहब पांच क्वेश्चन गलत ठोकाया, पता लगेगा पांच क्वेश्चन गलत ठोकाया। और ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ होता है जो मेरी वीडियो देख रहे हैं ना, कुछ बच्चे तो ऐसे अब भी पाएंगे मेरी वीडियो देखकर जाने के बाद भी ये गलती करके आएंगे हंड्रेड परसेंट, और मुझे मैसेज भेजेंगे कि सर मैं वीडियो देख के गया था और आपने एक बात बोली थी कि आप कुछ तो ऐसे है कि गलती करके आएंगे, सर मुझसे गलती हो गई, सर कुछ हो सकता है क्या, सर कोई उपाय हो सकता है क्या? कोई उपाय नहीं कर सकते सर, ठीक है, सर पहले समझा सकते हैं, गलती होने के बाद सर भी सही नहीं कर सकते गलती। तो ऐसी गलतियां तो बहुत बच्चा करता है, बहुत ज्यादा बच्चा ऐसी गलतियां करता है। तो ये गोले भरते टाइम तो पूरा फोकस लगाना है, अपनी आंखें है ना बड़ी बड़ी कर लेना, आंखें बड़ी बड़ी, पूरा का पूरा कंसंट्रेशन बुकलेट पर और अपनी OMR Sheet पे रखना। भले ही आप पांच पांच पेयर बना के भर लो, मैं मना नहीं कर रहा हूं, पांच पांच आंसर आप पेयर बनाओ, पांच पांच के आंसर भरते जाओ, लेकिन मेरे हिसाब से क्या भरो, एक से पांच तक भरो। सपोज करो एक से पांच तक पांचों अटेम्प्ट किए तो पांचों भर लो। अब छह से दस में आपने तीन अटेम्प्ट किए, अगर छह से दस में तीन अटेम्प्ट किए तो तीन ही भरो। भाई आपने किया छठा आठवां नौवां, तो छठा आठवां नौवां तो तीन के आंसर याद करके चलो कि भाई मेरा छठे का आंसर ए है, आठवें का आंसर बी है, नौवें का आंसर सी है, तो छठा भरो, सातवां छोड़ दो, आठवां भरो, नौवां भरो, दसवां छोड़ दो, फिर ग्यारह से शुरू करो। तो इस तरीके से पेयर वाइज चीजें लेकर चलो, फिर गलती नहीं होती। नेक्स्ट, अब देखो इंपॉर्टेंट एंट्री कौन कौन सी है ओएमआर में। रोल नंबर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप रोल नंबर भरते हो तो उसके नीचे गोले भी भरने होते हैं। क्वेश्चन बुकलेट कोड, जो क्वेश्चन बुकलेट कोड होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊपर बुकलेट कोड लिखना है, नीचे फिर गोले भी भरने हैं। बुकलेट कोड सपोज करो जीरो एट है तो नीचे गोला भी भरना है, जीरो के नीचे जीरो वाला गोला, एट के नीचे एट वाला गोला। और स्टूडेंट सिग्नेचर, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहां पर ये दे दिया, जैसे पुस्तिका सीरीज दे दी, आपके पास एबीसीडी चार बुकलेट आती है। सपोज करो आपके पास बुकलेट बी आई तो यहां लिख देंगे पुस्तिका बी। अब बी के नीचे बी वाला ही गोला भरना, बी वाला ही गोला भरना, गड़बड़ मत कर देना। विषय कोड, सब्जेक्ट कोड जो भी आ गया, सपोज करो सब्जेक्ट कोड है वन जीरो सेवन, मान लो जीरो सेवन, तो जीरो के नीचे जीरो वाला गोला भर दो, सेवन के नीचे सेवन वाला गोला भर दो यहां।
कुछ कुछ बच्चे एक ही लाइन में जीरो भर देते हैं, उसी लाइन में सेवन भर देते हैं, वो कांड हो जाता है वहां पर। यहां पर रोल नंबर भरो, हर जैसे सपोज करो रोल नंबर है two three four five six seven eight, तो यहां टू भरो, यहां नेक्स्ट लाइन में थ्री भरो, नेक्स्ट में फोर भरो, फिर फाइव का गोला भरो, फिर सिक्स का गोला भरो, फिर सेवन का गोला भरो, फिर एट का गोला भरो। एक ही लाइन में मत चिपका देना सारे के सारे, ठीक है। इस प्रकार आपको ये बुकलेट मिलती है। अब इसके बाद बात आ जाती है किस चीज की, हाँ एक आपको मिलता है अटेंडेंस शीट। तो जो अटेंडेंस शीट मिलती है उसमें ध्यान से देखना, एग्जाम हॉल में आपको इस तरह की सीट दी जाएगी, अटेंडेंस शीट इसको बोलते हैं। आप अपने Admit Card से अपना नाम, रोल नंबर, फोटो चेक करने के बाद ही सिग्नेचर बॉक्स में साइन करें। क्या होता है, आपको अपने नाम और फोटो के सामने सिग्नेचर करना होता है, तो नाम और फोटो के सामने सिग्नेचर करना होता है, तो आपको क्या करना है, पहले आप चेक कर लो क्या आपका ही फोटो है, क्या आपका ही नाम है, क्या आपका रोल नंबर है। उसके आगे जो बॉक्स बना उसी में सिग्नेचर करो। कुछ क्या करते हैं, अपने नाम के सामने नहीं करेंगे सिग्नेचर। अब पता लगा मेरा नाम था रोबिन और रोबिन के ऊपर था संजीव ठाकुर। अब मैंने अपना देख लिया, हाँ भाई नाम तो रोबिन है, रोल नंबर भी रोबिन का ही है, सब कुछ रोबिन का ही है, और साइन कर दिया संजीव ठाकुर वाले में, ठीक है। तो कुछ ये भी गड़बड़ कर देते हैं जल्दबाजी में, तो जल्दबाजी नहीं करनी है। यानी ओएमआर को जब फिल करते हो कोई जल्दबाजी मत करो। जब आप यहां पर अटेंडेंस शीट पर सिग्नेचर करते हो कोई जल्दबाजी मत करो। जल्दबाजी अगर करनी है तो क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम दिखाइए। जल्दबाजी अगर करनी है घर पे प्रैक्टिस जब कर रहे हो तब जल्दबाजी दिखाइए। जल्दबाजी अगर करनी है तो ज्यादा पढ़ने में जल्दबाजी दिखाइए। तो जल्दबाजी बेटा वहां करो जहां दिखाने से फायदा होगा, वहां जल्दबाजी मत करो जहां दिखाने से आपके साथ कांड हो जाएगा। और मैं तो यह कहूंगा एग्जाम से पहले OMR Sheet पर प्रैक्टिस करके जाओ, कम से कम तीन पेपर मैथ्स के, तीन पेपर जीएटी के। हाँ जी बिल्कुल सही सुना, कम से कम तीन पेपर मैथ के और तीन पेपर जीएटी के, ठीक है। ये तो आप लोगों को OMR Sheet पर प्रैक्टिस करके जाना ही जाना है। OMR Sheet डाउनलोड हो जाएगी, आप गूगल से गूगल से OMR Sheet सर्च कर सकते हो, वहां से डाउनलोड कर लीजिए, डाउनलोड करके कॉपी निकलवा लीजिए उसकी, ठीक है। और उस पर प्रैक्टिस करके जरूर देखना, क्योंकि अगर आप OMR Sheet पे प्रैक्टिस करते हो तो वहां जाकर आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। और इसके अलावा कुछ, कुछ एक अपर लेवल के, अपर लेवल के माचो मैन होते हैं जो हर बार ये गलतियां करते हैं। क्या Admit Card भाई साहब ले जाना भूल जाएंगे। अरे जब तू अपना Admit Card ही ले जाना भूल गया, क्या तैयारी कर रहा है बे तू, क्या तैयारी कर रहा है, ठीक है। दूसरा, अपना एग्जाम सेंटर चेक नहीं करते, क्या कहेंगे, बोला उसी दिन देख लेंगे, उसी दिन सब कुछ देख लेंगे। अरे उस दिन आप देख लेंगे, ठीक है, पहली एग्जाम सेंटर अपना चेक कराओ ना, कहां आपको जाना है, कैसे जाना है, किस तरीके से आपको जाना है, क्या क्या व्हीकल का आपका क्या रहेगा प्रोग्राम, सारी चीज पहले चेक कर लो भाई। अगर पहले चेक कर लिया क्या चला जाएगा। और अगर आपको यह है कि नहीं सर हम तो बहुत दूर है एग्जाम सेंटर, हमसे तो कई सौ किलोमीटर दूर है, तो कोशिश कीजिएगा पेपर से पहले दिन उस शहर में आप प्रेजेंट हो जाओ। अगर पेपर से पहले दिन आप उस शहर में प्रेजेंट हो गए तो ही आप अपने टाइम पर पहुंच पाओगे।
उसके बाद अपनी आईडी नहीं लेकर जाते। कुछ बच्चे कहते हैं सर आईडी घर रह गई, सर फोटो घर रह गई। अरे फोटो आईडी साथ रखो भाई, आप पेपर देने जा रहे हो, आपका वहां पर वेरिफिकेशन हो सकता है, आपका फोटो चेक किया जा सकता है, तो फोटो और आईडी तो हमेशा साथ रखना चाहिए। फोटो आईडी तो नॉर्मल भी साथ रखना चाहिए अपने वॉलेट में, ठीक है। फोटो आईडी तो आपके पास वॉलेट वगैरह है तो उसमें हमेशा साथ रखना चाहिए, कहां आपको दिखाना पड़ जाए, ठीक है। पेन पेंसिल वगैरह भी अपना साथ लेकर जाना, अपना जो गोले भरने वाला, जो OMR Sheet में गोले भरने वाला पेन होगा, मोटी निब का पेन आता है अलग से OMR Sheet को स्पेशल भरने वाला, वो पेन अपना साथ लेकर जाओ, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना है, क्योंकि बेटा आप पिकनिक पर नहीं जा रहे हो, आप एग्जाम देने जा रहे हो, पिकनिक मनाने नहीं जा रहे हो। और अगर इतनी सारी चीज समझाने के बाद भी यही गलती कोई बच्चा करके आया और उसने मेरे पास फोन किया कि सर आपकी वीडियो देखी थी और वही गलती करके आया हूं जो आपने बताई थी कि सर कोई उपाय है क्या, भाई साहब एड्रेस लेके घर पहुंचूंगा और घर पहुंच के तुम्हारे पिताजी के आगे ही तुम्हें लतियाऊंगा, ठीक है ना, ध्यान रखना इस चीज को। और, और कोई जरूरी अगर मुझे जानकारी लगी पेपर से पहले की आपको मिलनी चाहिए तो वो मैं आपके सामने लेकर आऊंगा। बाकी मेहनत करते रहिए और पूरे जुनून और पूरे उत्साह के साथ पढ़ते रहिए। और अपनी ये मैराथन क्लास जो आपकी अभी हमने लगाई है और जो मैराथन क्लास आपकी हो भी चुकी है, सैटरडे वाली मैराथन क्लास हो भी चुकी होगी, तो ये सारी क्लास अपनी प्रॉपर देखते रहिए, क्योंकि मैं गारंटी देता हूं कि 35 क्वेश्चन लगभग लगभग मैथ में यहीं से आपको मिलने वाले हैं इस मैराथन क्लास से। और लगभग लगभग इंग्लिश को छोड़ दो, इंग्लिश को हटा के 35 से 40 क्वेश्चन आपको जीएटी के यहीं से मिलने वाले हैं, क्योंकि मैं देखता हूं अपने टीचर्स को जब वो रात रात भर बैठ के आपके लिए फाइल बनाते हैं ना, तो तब मैं देखता हूं उनके डेडिकेशन को, और उसी के बिहाफ पर मैं बोल रहा हूं और उसी के बिहाफ पर इतने कॉन्फिडेंस में मैं आपको कह रहा हूं ये मैराथन क्लास आपके लिए रामबाण सिद्ध होने वाली है। ठीक है बेटा, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।